नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कोमल सिसोदिया, आप देख रहे हैं The News Launcher. एक बार फिर, फिर से मोदी ने गाली का विक्टिम कार्ड खेल दिया है। जी हां, कल narendra modi rajasthan के नागौर में एक सभा को संबोधित कर रहे थे, जहां उन्होंने कहा कि खड़गे ने मेरे पिता को गाली दी है और ये कोई पहली बार नहीं है जब मोदी ने इस तरह की बात कही हो, क्योंकि इससे पहले भी narendra modi अपनी कई चुनावी सभाओं में वो इस तरह की बातें बोलते आए हैं और कभी वो कहते हैं कि कांग्रेस ने मुझे दर्जनों गाली दी, तो कभी वो गालियों की लिस्ट गिनाने लग जाते हैं। कभी वो जनता के बीच में चाय वाला बन जाते हैं तो कभी चौकीदार बन जाते हैं, तो कभी अपने आप को ओबीसी बताने लगते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों में उनके सारे पैंतरे फेल होते दिख रहे हैं, क्योंकि जनता को शायद उनके सभी जुमलों और वादों को बखूबी समझने लगी है जो जनता है। आपको बता दें कि कल rajasthan के नागौर में narendra modi ने कहा कि congress अध्यक्ष mallikarjun kharge ने मेरे पिताजी को गाली दी है। ये खड़गे को क्या हो गया है, वो तो ऐसे नहीं थे। आप एक बार मोदी की ये वीडियो सुनिए और ये वीडियो देखिए जिसमें उन्होंने ये सारी बातें कही हैं। फिर इसके बाद आपको बताएंगे कि आखिर ये पूरा मामला था क्या। पहले आप ये वीडियो देखिए।
कांग्रेस वाले मेरे पर बौखलाए हुए हैं कि मोदी ये क्यों कर रहा है, और दिन रात दिन रात वो मोदी को गाली पे गाली दे रहे हैं। कल तो कांग्रेस के अध्यक्ष महोदय मेरे पिताजी पर भी टूट पड़े। बताइए, उनका स्वर्गवास हुए 40 साल हो गए, उनको गाली दे रहे हैं। क्या हो गया है कांग्रेस को? उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष मोदी के पिताजी को गाली दे। खड़गे जी, आप तो ऐसे नहीं थे।
आदरणीय मोदी जी ने जो बात इस वीडियो में बोली है उसकी सच्चाई कुछ और ही है। दरअसल congress अध्यक्ष mallikarjun kharge कल telangana में थे और उन्होंने मोदी पर वार करते हुए कहा कि प्राइम मिनिस्टर का बाप यहाँ बैठ-, बैठा है, वो भी झूठे। उन्होंने भी बोला कि मैं ये करता हूँ, वो करता हूँ, लेकिन उन्होंने भी जो वादे किए उन्हें निभाने के लिए उनके पास पैसे नहीं हैं, खजाना खाली पड़ा हुआ है। आप एक बार खड़गे का ये वीडियो सुनिए, फिर आगे इस पे बात करते हैं। जरा सुनिए एक बार mallikarjun kharge का ये वीडियो जिसमें उन्होंने ये बातें कही हैं।
तो ये भी झूठ है। तो झूठ क्या मोदी बोल रहे हैं, क्या कांग्रेस वाले बोल रहे हैं? आप बोलिए।
तो ये है, इसीलिए मोदी झूठ है। हम बोले तो आप चंद लोग उनके गुस्से में आते हैं, ए प्राइम मिनिस्टर को ऐसा बोले। अरे प्राइम मिनिस्टर का एक तरफ, प्राइम मिनिस्टर का बाप यहां बैठा, उन्हें भी झूठ, उन्होंने भी बोला मैं ये करता हूं वो करता हूं, लेकिन उन्होंने भी आज जो वायदे किए थे वो वायदे निभाने के लिए उनके पास पैसा नहीं, खजाना खाली है।
तो पूरा वीडियो ये था जो आपने सुना, और इस पूरे वीडियो में कहीं से भी खड़गे ने मोदी के पिताजी पर कहीं कुछ नहीं बोला और वीडियो में साफ-साफ पता चल रहा है जो उन्होंने बोला है। इसका मतलब साफ है कि वो यहाँ पर तेलंगाना में केसीआर को झूठ बोलने में मोदी का बाप बता रहे थे, मगर मोदी जी ने इसको कुछ दूसरे ही तरीके से बोल दिया। मगर अक्सर ये आप भाजपा को सुनते हैं कि किस तरह से वो rahulgandhi के परनाना जवाहरलाल नेहरू को कोसती रहती है, या यूं कहें भला बुरा कहती रहती है, जबकि जवाहरलाल नेहरू को मरे लगभग 60 साल हो चुके हैं और इंदिरा गांधी को भी लगभग मरे हुए 40 साल हो गए हैं। बावजूद इसके bjp के तमाम नेता कांग्रेस और rahulgandhi, congress और गांधी परिवार पर निशाना साधने के लिए जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी तक को नहीं बख्शते। और मोदी यहां विक्टिम कार्ड खेलते हुए अपने 40 साल पहले स्वर्गीय पिता को बीच में लेकर आ रहे हैं, जबकि खड़गे ने ऐसा कुछ कहीं नहीं बोला, कुछ भी नहीं बोला। आखिर कोई राजनीति और अपनी कुर्सी की खातिर इतना नीचे कैसे गिर सकता है कि अपने ही पिता को विक्टिम कार्ड के रूप में इस्तेमाल करे। लेकिन rajasthan में narendra modi ने चुनाव में हार को संभावित रूप से देखते हुए ये विक्टिम कार्ड खेला है, जिसमें वो बड़ी ही इमोशनल होकर कह रहे हैं कि मेरे पिताजी को गाली दी गई, और जबकि खड़गे ने ऐसा कुछ भी नहीं बोला। मोदी अपने 50 मिनट के भाषण में कम से कम 43 मिनट तक कांग्रेस पर ही हमलावर रहे। ये देश का एक ऐसा मुखिया है जो हर वक्त सिर्फ एक ही रागा लापता रहता है, और ये बेहद ही शर्मनाक है कि किस तरह से देश के प्रधानमंत्री, प्रधान सेवक जनता के बीच जाकर महंगाई, बेरोजगारी, देश की अर्थव्यवस्था सहित तमाम मुद्दों को छोड़कर लोगों को बताता है कि कांग्रेस ने उन्हें कितनी बार गालियां दी, कितनी बार कांग्रेस ने उन्हें कोसा।
आप हमेशा अक्सर ये नोटिस करते होंगे कि प्रधानमंत्री मोदी अपनी तमाम जितने भी उनके भाषण होते हैं, कांग्रेस की ही बातें सिर्फ मोदी की जुबान पर होती हैं। कभी आपने मुद्दों पर प्रधानमंत्री को बात करते सुना है? लेकिन ताज्जुब होता है कि जनता भी प्रधानमंत्री मोदी की जब बातें सुनती है तो उनकी उन उन बातों पर बेवकूफी भरी तालियां सामने से दिखाई पड़ती हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन प्रधानमंत्री आपके लिए यहाँ एक सवाल छोड़ के जाते हैं कि प्रधानमंत्री की जितनी भी रैलियां, जितने भी उनके भाषण होते हैं, वो अक्सर ही इस तरह की बातें करते नजर आते हैं कि कांग्रेस ने मुझे ये कहा, कांग्रेस ने मुझे वो कहा, मुझे इतनी बार गालियां दी गई। लेकिन भाजपा भी जवाहरलाल, जो स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू हैं, जिनको मरे लगभग 60 साल हो गए, और वहीं इंदिरा गांधी को कोसते रहते हैं, तो इस पर आप क्या सोचते हैं, क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो News Launcher को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।